तो भाई आज हम ऐसा नाश्ता लेकर आए हैं ना जिसे देखने के बाद आप रुकेंगे ही नहीं और बनाना शुरू कर देंगे। और जिन्हें भी एक खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है ना वो तो तुरंत ही बनाएंगे और ये बच्चे बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे एक ही पराठा बनाएंगे, इसके लिए हम डो थोड़ा ही लगाएंगे। तो यहाँ पे 4 चम्मच गेहूं का आटा लिया है, तो 1 चम्मच लिया है मैदा। और देखिए आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे 1 कप ले लें एक गेहूं का आटा और आधा कप ले लें मैदा और नमक डालकर अच्छे से डो तैयार कर ले, जिस तरीके से रोटी के लिए तैयार करते हैं। और देखिए हमने यहाँ पे मसल मसल कर तैयार कर लिया है डो। तो अब क्या करना है, इस तरीके से रोटी जैसा बेल लेना है। देखिए ज़्यादा बड़ा नहीं पर रोटी जैसा बेल लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमें एक पराठा बनाने के लिए हमें 2 रोटी की ज़रूरत होगी, तो हम इसी तरीके से 2 रोटी बना लेंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं egg mini partha, जो सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा दोस्तों। तो देखिए हमने एक रोटी बना लिया है, तो चलिए हम दूसरी रोटी भी बना लेते हैं। तो इस तरीके से हम दूसरी रोटी भी बना लेंगे। तो हम ये कितने बार बनाकर खाए थे दोस्तों, तो हमने सोचा चलो आप लोग के साथ भी शेयर करते हैं। तो देखिए यहाँ पे रोटी हमने बेल लिया है। तो अब लेंगे एक कटोरी, और कटोरी ऐसा लेना है ना जो धार वाली हो, थोड़ा भी धार होगा ना तो चलेगा। तो अब क्या करना है, कटोरी के ऊपर रख देना है रोटी को और इस तरीके से हाथों से गड्ढा कर देना है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से गड्ढा कर लेना है। और फिर क्या करना है, एक एग लेना है और इस तरीके से तोड़कर डाल देना है। देखिए और इसमें डाल देना है बारीक कटा हुआ प्याज, और यहाँ पे हरी मिर्च डाल देना है, हरी धनिया की पत्ती डाल देना है, नमक स्वाद के अनुसार। यहाँ पे और भी मसाले डालना चाहते तो डाल सकते हैं। और इस तरीके से डालने के बाद क्या करना है, इस तरीके से मिक्स कर लेना है। देखिए और जो एक रोटी और बनाया है ना वो ऊपर से इस तरीके से फोल्ड कर देना है। देखिए और इस तरीके से ऊपर से डालने के बाद इस तरीके से चिपका देना है। देखिए एकदम किनारे किनारे इस तरीके से चिपका देना है, अच्छे से चिपकाना है। और जो एक्स्ट्रा वाला पार्ट है ना वो निकाल लीजिएगा, तो धार वाली रहेगी ना तो एकदम आराम पूर्वक निकल जाएगा। तो देखिए इस तरीके से चिपकाते हुए अब क्या करना है, इस तरीके से निकाल लेना है ये एक्स्ट्रा वाला रोटी। देखिए एकदम तुरंत ही निकल जाएगा दोस्तों, और ये पराठे भी तुरंत ही बनकर तैयार हो जाती है, मतलब ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और देखिए एक्स्ट्रा वाला पार्ट जो आटे बचा है ना, आप उससे एक और तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम डीप फ्राई नहीं करेंगे दोस्तों, सेलो फ्राई करेंगे। तो हमने बस इसमें थोड़ा ऑयल डालेंगे और इस तरीके से डालने के बाद अब हम ये रोटी को डालेंगे, मतलब ये पराठे को डालेंगे। एकदम सावधानी से डालिएगा, नहीं तो तेल छिड़कता है। और डालने के बाद इसे मीडियम फ्लेम पे इसे अलटते पलटते इसे सेक लेना है।
और ये चार से पाँच मिनट लगता है मीडियम फ्लेम पे और ये तुरंत ही सिक कर तैयार हो जाती है। और ये देखिए हमारा पराठा, मिनी पराठा बनकर तैयार है। और ये एक पराठा इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना, क्या ही बताऊँ, आप एक बार बना कर देखिएगा। तो चलिए अब हम इसे कट कर कर दिखाते हैं कि अंदर वाला ये पार्ट मतलब स्टफिंग जैसा एकदम इतना फूल मतलब अच्छे से भरा हुआ है दोस्तों, और ये अंदर से एकदम अच्छे से कुक भी हो चुके हैं। और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाना भी आसान है। तो अगर आपको एक खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है ना, तो आप एक बार ये egg mini partha बनाकर ज़रूर ट्राई करें और सभी को खिलाएं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है ना तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।